और ये देखे हैं कभी मूवी सूवी में बहुत देखे होंगे, मछली मछली ने दो मछली, खासकर जो मतलब थोड़ा रोमांटिक किस्म का मूवी होता है उसमें बगल में रखा नहीं, वही वाला है, ठीक है। आपके सामने ये है मिस्टर हेमंत कुमार, ये इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं और इनका बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है अलग अलग experiment में, थोड़ा बहुत हमको भी आता है, don't worry, लेकिन ये बताएंगे, हम इनकी मदद करेंगे और आपको समझ के उसका आंसर करना।
वुलन क्लॉथ है, वुलन क्लॉथ पीवीसी से कहाँ था?
हाँ,
ऊपर था। तो इससे रब करने पे कौन सा चार्ज आना चाहिए इस पे? तो निगेटिव चार्ज आ जाएगा इसके ऊपर, ठीक है। और निगेटिव चार्ज आने के बाद ये किसी चीज को अट्रैक्ट कर सकता है कि नहीं? पॉलिस्ट्रीन बॉल भी है इसमें, थर्माकोल का जो बॉल होता है ना वही है, और उसके ऊपर एल्यूमिनियम फॉइल को लपेट दिया गया है। तो ये अभी कौन से स्टेट में होगा? न्यूट्रल होगा। तो ये सारे यहाँ पे अट्रैक्ट हो गए हैं। तो ये अभी किस वजह से हो रहा है? ये अनचार्ज है, न्यूट्रल है, और ये हमारा चार्ज है। तो कौन सा चार्ज है ये ऊपर में पीवीसी में? निगेटिव, ठीक है।
तो यहाँ हम एक चीज बताना चाहते हैं, जैसे कि charging by induction, charging by conduction, charging by friction. तो आप अभी charging by friction देखें, इस जगह जो हुआ वो था चार्जिंग बाय पोलराइजेशन। क्या हुआ था? ये जो बॉल्स हैं, ये जो छोटे बॉल्स हैं, ठीक है, ये पोलराइज हुए, इसके डायपोल सब एक डायरेक्शन में ओरिएंट हुए, क्योंकि इसमें कोई कंडक्टिंग ऑब्जेक्ट नहीं था, लेकिन फिर भी ये, तो ये क्या हुआ, चार्जिंग बाय पोलराइजेशन, ठीक है। और आगे बताइए। तो हमको लगता है बहुत सारा चीज आप लोग को ऑलरेडी पता होगा।
अभी ये देख पा रहे हैं आप, सबको क्लियर है, विजिबल है।
अभी अगर ये चार्ज नहीं किया गया होता तो क्या हो रहा होता, रिपेल हो रहा था या अट्रैक्ट? ये बात समझते हैं ना। तो यानी अट्रैक्शन के लिए सिर्फ एक बॉडी भी चार्ज होगा तो हो जाएगा, लेकिन रिपल्सन कभी सिर्फ एक बॉडी से नहीं हो। इसको थोड़ा देर ऐसे करके रखते हैं, हाथ वाथ से छूटते हैं, ठीक है। ये अब खत्म हो गया होगा इसका चार्ज, क्यों, कहाँ चला गया होगा, हाथ में चला गया होगा। अब ये अट्रैक्ट होगा कि रिपेल? अब क्या होना चाहिए, अब क्या होगा सर जी?
अट्रैक्ट होगा क्योंकि ये न्यूट्रल हो चुका है।
हाँ,
देखिए अट्रैक्ट ही हो रहा है ये,
अट्रैक्ट हो रहा है, उसकी तरफ जा रहा है, हाँ या ना?
बहुत बहुत हल्का सा। ये देखिए सामने वाले देख पा रहे होंगे, एकदम उनको दिखाई दे रहा होगा।
और थोड़ा
देखिए अट्रैक्ट हो रहा है।
अट्रैक्ट हो रहा है। अभी यही चार्ज हो जाता तो ये क्या हो जाता, रिपेल। और ये देखें कभी मूवी सूवी में बहुत देखे होंगे, मछली मछली ने दो मछली, खासकर जो मतलब थोड़ा रोमांटिक किस्म का मूवी होता है उसमें बगल में रखा नहीं, वही वाला है, ठीक है।
यही एल्युमिनियम फॉइल है। कितने हैं? दो हैं। तो और ये जो वायर आप देख पा रहे हैं नॉर्मल वायर।
ये वायर क्या है, जो घर में आप वायरिंग करते हैं वही वाला। इसमें आपको अच्छा अच्छा चीज और बताने का मौका मिलेगा कि क्या क्या हुआ और अब क्या होना चाहिए।
अब देखिए यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है,
दिखा
और इस चीज को देखिए मैं टच किया है क्या? अभी टच नहीं किया है तो भी दोनों एल्युमिनियम फॉइल फैल गया है। अब बताइए उसमें कौन सा चार्ज गया होगा तो फैल गया।
क्या दिया होगा? अब सुनिए, इस जगह थोड़ा सा इस पे ध्यान दीजिए। ये क्या हो रहा था? निगेटिव। क्या हो रहा था? निगेटिव। और निगेटिव इसके करीब आया और ये दोनों फैल गए, तो ये निगेटिव इलेक्ट्रॉन को धक्का मारा होगा कि नहीं मारा होगा? तो नीचे वाला जो दोनों एल्यूमिनियम का फॉइल है वो पॉजिटिव हुआ होगा कि निगेटिव? निगेटिव हुआ होगा ना।
कंफ्यूजन में एल्युमिनियम लीफ नहीं लिख दे, तो गोल्ड लीफ को क्या हुआ है?
हाँ।
निगेटिव, ऊपर पॉजिटिव, क्योंकि यहाँ था
ये जो प्रोसेस हुआ इसको आप चारों में से कौन सा नाम दीजिएगा? Charging by friction, charging by conduction, charging by induction, charging by polarization. कितना नंबर? Charging by induction, हाँ या ना? एक बार और सर,
उधर तुमको दिखा ऐसे थोड़ा सा एंगल फैला हुआ अभी भी दिखाई दे रहा है आप लोगों को।
फैला हुआ है। अभी क्या हुआ होगा? चार्ज वो ऑलरेडी हो गया होगा। अभी अगला सवाल है कि ऐसा क्या करें जो कि ये दोनों सट जाए फिर से पॉजिटिव। और कोई उपाय? अर्थ, और वेरी गुड। और कोई? हमको लगता है, ये हमको लगता है, पता नहीं अभी होगा, हो जाओ। हाँ, ये छूने से भी हो गया ना। हाँ, छूने से याद है ना। हाँ।
देखिए उसको फैलाने के लिए कितना मेहनत करना पड़ रहा है, हमको सटाने के लिए कितना कम मेहनत कर रहा है, सिर्फ छूते हैं बात खत्म।
electroscope है किस चीज के लिए यूज किया जा सकता है?
एक तो चार्ज के नेचर को पता करने के लिए, और भी एक चीज है चार्ज को कंपेयर करने के लिए। किसके लिए? जैसे ये डंडा है, ठीक है, उसे गर्म हो गया है, ठीक है, जैसे ये डंडा है तो अगर ये डंडा को चार्ज किए और एक दूसरे डंडे को चार्ज किए, ऐसा ही एक दूसरा डंडा था, इसको ज्यादा चार्ज किए, उस डंडे को कम चार्ज किए, तो जो ज्यादा चार्ज वाला रहेगा उससे क्या होगा, ज्यादा फैलेगा। तो इससे क्या क्या किया जा सकता है, चार्ज का नेचर भी पता किया जा सकता है और चार्ज का कंपेयर भी किया जा सकता है, ज्यादा होगा।